नमस्ते। आज हम रेसिप्रोकेटिंग पंप के बारे में स्टडी करेंगे। ये रेसिप्रोकेटिंग पंप का डायग्राम है, ये कैसे काम करता है इसके बारे में आपको समझाएँगे। रेसिप्रोकेटिंग पंप के अंदर एक सिलेंडर होता है, उसके अंदर एक पिस्टन मूव करता है। ये पिस्टन इस अटैचमेंट से जुड़ा रहता है, ये डिलीवरी पाइप होता है और यह ये डिलीवरी वाल्व है, ये नीचे सक्शन पाइप है और ये सक्शन वाल्व है। ये पानी है, ये पानी का लेवल है नीचे, जिसके अंदर ये पाइप सबमर्ज है। इस रेसिप्रोकेटिंग पंप को चलाने के लिए ये कनेक्टिंग रॉड और क्रैंक अरेंजमेंट है, इसकी सहायता से इसको चलाया जाता है। <clears throat> तो इस प्राइम मूवर की सहायता से अपन इस रेसिप्रोकेटिंग पंप को चलाएँगे। ये काम करेगा जब इस पिस्टन का मूवमेंट इस सिलेंडर के अंदर, जैसे यहाँ पे है इनिशियली ये पिस्टन, उस केस में ये दोनों वाल्व बंद है। अब ये पिस्टन इस साइड में जा रहा है, इसका मूवमेंट आउटर साइड में हो रहा है, इस इस साइड में हो रहा है, इस डायरेक्शन में हो रहा है। उस केस में क्या होगा कि ये वाल्व बंद रहेगा, डिलीवरी वाल्व बंद रहेगा और ये वाल्व खुल जाएगा। ये वाल्व खुल जाएगा तो इसके कारण इसके अंदर जो वैक्यूम क्रिएट होगा, उस वैक्यूम को फील करने के लिए ये पानी यहाँ से इस स्थान को ग्रहण करेगा। ये पानी ग्रहण करेगा, जब पिस्टन इस मूवमेंट पे आ जाएगा तो ये पूरा सिलेंडर पानी से भर जाएगा। और जब इसका स्ट्रोक रिवर्स होगा, जब इस डायरेक्शन में मूव करने वाला होगा, उस समय ये वाल्व बंद हो जाएगा और ये डिलीवरी वाल्व खुल जाएगा। तो इसके अंदर जो पानी आया था वो पानी आगे जहां अपन को सप्लाई करना है वहां पे चला जाएगा डिलीवरी पाइप के थ्रू। तो इस तरह से इसका ये वर्किंग अरेंजमेंट होता है। इसके जो मेन कंपोनेंट्स है वो होते हैं, एक सिलेंडर है with piston, piston rod, connecting rod और क्रैंक, सक्शन पाइप है, डिलीवरी पाइप है, सक्शन वाल्व है, डिलीवरी वाल्व है और एयर वेसल। उस फिगर में एयर वेसल नहीं बताया था, आगे आपको मैं बताऊंगा और इसका काम क्या है वो भी बताएंगे। ये इसका आपको एक्सप्लेनेशन और क्लियर बताते हैं। जब ये इस पिस्टन में, इस सिलेंडर में ये पिस्टन मूव कर रहा है तो ये डिलीवरी वाल्व बंद हो रहा है जब ये इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, और ये सक्शन वाल्व खुल रहा है तो इसमें ये पानी भर रहा है। जब ये यहाँ पे आ जाता है और इसका रिवर्स मूवमेंट होने लगता है तो ये बंद हो जाता है सक्शन वाल्व और डिलीवरी वाल्व खुल जाता है, जिसके कारण पानी यहाँ से जहाँ पे अपन को चाहिए वहाँ से डिस्चार्ज हो जाता है। तो this is suction stroke and this is discharge stroke.
और this is a single acting reciprocating pump. Single acting का मतलब पिस्टन के एक साइड में ही अपना एक वर्क हो रहा है, जो पानी का जो डिस्पेंस हो रहा है, सक्शन और डिस्चार्ज हो रहा है, वो एक साइड में। अगर दोनों साइड में होता है उसको कहते हैं डबल एक्टिंग reciprocating pump. तो now this is only single acting. ये एयर वेसल्स इसलिए लगाते हैं कि जिसके कारण इसकी, इसमें जो आपको पता है कि एक स्ट्रोक में तो यहाँ पे पानी आता है, फिर ये बंद हो जाता है, फिर ये स्ट्रोक खुलता है और यहाँ से ये डिलीवरी होता, डिलीवर्ड होता है पानी। तो इसके अंदर वाइब्रेशंस होते हैं, इसके अंदर जो क्या कहते हैं, जो कंटिन्यूटी नहीं रहती ना, इसके कारण इसके अंदर जो जर्क होता है उस जर्क को रिमूव करने के लिए सडन, जैसे इसमें ये पानी आ रहा है, सडन ये वॉल बंद होगा, जिसके कारण इसके ऊपर एक जर्क लगेगा, झटका लगेगा। उस हैमर, वाटर हैमर को कम करने के लिए, झटके को कम करने के लिए अपन ये एयर वेसल्स लगाते हैं, जिसके कारण यहाँ पे तुरंत ये बंद होता है तो ये झटका नहीं लगे पानी का, ये एयर वेसल्स में यहाँ इसको स्प्रिंग का काम करे। उ-, उसी तरह ये वाल्व जब सडनली बंद होगा उस समय ये इस, ये एयर वेसल यहाँ वो काम करेगा, जो इसको थोड़ा, जो इसकी मोशन है उसको थोड़ा सरल बना लेगा, जो वाइब्रेशंस कम कर देगा। ये आपका यहाँ पे आपको एक डायग्राम बताया गया है, देखो ये कैसे काम करता है। आप देखो ये इनलेट वाल्व है, इस पिस्टन के इस मूवमेंट में इनलेट वाल्व खुला, आउटलेट वाल्व बंद है, ये इसमें पानी आ गया, अब ये वाल्व बंद हो गया और ये वाल्व खुल गया और पानी जा रहा है। तो इस तरह से कंटिन्यूस ये reciprocating पंप है, वो पानी को खींचता है फिर डिलीवर्ड करता है आगे। इसके क्या एडवांटेज है? Reciprocating pumps will deliver fluid at high pressure. इसके सबसे बड़ा एडवांटेज है इसमें बहुत हाई प्रेशर पर ये काम कर सकता है। They are self priming, no need to fill the cylinders before starting. इसके अंदर अपन को प्राइमिंग की ज़रूरत नहीं होती। आपने पढ़ा था कि जो centrifugal पंप्स है उनको प्राइम करना मस्ट है, बिना प्राइम के वो उसमें वैक्यूम क्रिएट नहीं होगा और अपना फ्लो नहीं बनेगा उसमें। लेकिन इसमें प्राइमिंग की ज़रूरत ही नहीं है। इसका जो डिसएडवांटेज है वो है they give low volume rates of flow compare to other type of pumps. इनका जो फ्लो रेट होता है वो लो होता है क्योंकि ये कैपेसिटी होती है इसकी, वो सिलेंडर की कैपेसिटी पे डिपेंड करती है। रेसे reciprocating pumps give a pulsating flow. इसका फ्लो पल्सेटिंग होता है, मैंने आपको आगे बताया था। ये कंटिन्यूस फ्लो नहीं करता क्योंकि सिलेंडर भरेगा तब तक वो आउट डिस्चार्ज का वाल बंद रहता है, फ्लो नहीं होता है। और जब सक्शन का वाल खुलेगा, डिस्चार्ज का बंद रहेगा, डिस्चार्ज चालू रहेगा तो सक्शन बंद रहेगा। इस तरह से इसमें कंटिन्यूटी नहीं रहती, इसलिए पल्सेटिंग फ्लो होता है। The suction stroke is difficult when pumping viscous liquids. ज़्यादा विस्कोसिटी वाले लिक्विड के लिए सक्शन इसमें भी डिफिकल्ट होता है। इसकी कॉस्ट बहुत हाई होती है। The cost of products producing piston pump is high. Reciprocating pumps की कॉस्ट ज़्यादा होती है, centrifugal पंप सस्ते होते हैं, चीप होते हैं। इसकी मेंटेनेंस भी हाई होती है, तो ये इसका डिसएडवांटेज है। इनका अपन एक सेंट्रीफ्यूगल और रेसिप्रोकेटिंग पंप का एक कंपैरिजन देखें तो centrifugal pump suitable for large discharge and smaller heads, मतलब कम ऊंचाई पे पानी फेंकना और बहुत ज़्यादा फेंकना हो तो बेस्ट है centrifugal pumps. Reciprocating pump suitable for less discharge और हायर हेड्स, बहुत ज़्यादा हेड पे ऊंचाई पे पानी फेंकना है और कम क्वांटिटी में फेंकना है तो reciprocating pump is good option. Required less floor space and simple foundation, बहुत कम जगह चाहिए और बहुत सिंपल फाउंडेशन चाहिए क्योंकि कोई वाइब्रेशंस नहीं होते इसमें। इसमें इसका उल्टा है, required more floor space and heavy foundation, क्योंकि इसमें वाइब्रेशंस जनरेट होते हैं। इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत कम है, इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत हाई है। ये डर्टी वाटर को भी हैंडल कर सकता है, ये डर्टी वाटर को हैंडल नहीं कर सकता क्योंकि इसके जो वाल्व्स है उसमें प्रॉब्लम आ सकती है। Can run at high speed, इसको बहुत हाई स्पीड पे चलाया जा सकता है, इसको हाई स्पीड पे नहीं चलाया जा सकता क्योंकि अपन को साथ साथ इसके पिस्टन की मोशन को रिवर्स करना पड़ता है, उसके बाद में इसके वॉल को भी ऑपरेट करना पड़ता है, तो इसकी स्पीड एक तरह से लिमिट हो, लिमिटेड होती है। इट्स डिलीवरी इज कंटिन्यूस, इसका फ्लो कंटिन्यूस होता है, इसका फ्लो पल्सेटिंग होता है, कंटिन्यूस नहीं होता। इसमें एयर वेसल की रिक्वायरमेंट नहीं होती, इसमें एयर वेसल चाहिए रेसिप्रोकेटिंग पंप में। centrifugal पंप में प्राइमिंग मस्ट है, लेकिन इसमें रेसिप्रोकेटिंग में प्राइमिंग की कोई आवश्यकता नहीं है। इसकी एफिशिएंसी कम होती है, रेसिप्रोकेटिंग पंप की एफिशिएंसी ज़्यादा होती है, सेंट्रीफ्यूगल की एफिशिएंसी कम होती है। तो ये हो गया इन दोनों रेसिप्रोकेटिंग और centrifugal पंप का कंपैरिजन। तो थैंक यू वेरी मच।